दीपक, आपके तरह का अरिश्टा देखते हैं उनसे एक छोटे भाई की तरह, एक पिता पुत्र की तरह, एक दोस्त की तरह, किस तरह का अरिश्टा रहा आपका उनके साथ? जितने दिन उनके साथ रहे? एक दोस्त, एक पिता, एक मेंटर, एक सच्चा पाक कलाकार, एक आपका छत्र बोलते हैं, छत्र उपर मेरा हाथ है, मैं हूँ तेरे साथ, वो हर चीज में, हर चीज में मतलब मेरे साथ हो, मेरे हर सुप दुख में हमेशा खड़े रहे, हमेशा, फिर मुझे बहुत सारे चांस में उनके, मुझे याद, ठीच से याद ने, लिकिन मैंने उनके बहुत सारे आलबॉम्स के, बता, म्यूजिक अरेंजर, और फुल फ्रीडम के साथ, जगड़े भी बहुत होते थे, स्टुडियो में, अच्छा, चित्रा अंटी हमेशा मेरा साइड ले थी, हमेशा मेरा तो थुन चक तुमगा, इसा मत करो ना, उसको करने दो, लेटिम, लेटिम दुए, तो मैं करता था अपने तरीके से, तो खुश भी होते थे, फिर एक दिन उन्होंने मुझे कहा, वेस्टन आउडर स्टूडियो के बाहर, तो देखो क्या होता है, अरेंजमेंट क्या होता ह अbetaan अभी तुमारे अंदर जो जोश है न, कि मैं यह भी दिखा दूँ, यह भी दिखा दूँ, यह भी करके दिखा दूँ, वह नहीं होता रहे है, और नो, पहुंसरत लड़की है, उसको श्रीगार की ज़रुत नहीं है, उसको शायद एक बिंदी की ज़रुत है, वह उस उसको तुम सोने में लाद दोगे, अपना गोल्डन साडी पिना दोगे, एक कर दोगे, तो भद्धा लगेगा हो, अच्छा नहीं लगेगा, तो अरेंजमेंट गाने के मताबिक होना चाहिए, और वर्ड्स को महसूस करो पहले, कि वर्ड्स क्या डिमांड करें, कम्पोजिश भी वैसे होनी जी, तो उस समय तो मुझे जटका लगा बहुत, कि मैं इती महनत करके लेके आया, और यह और यह ऐसी बात करने है, melody प्रधान होता है, गाना, वो कहारे मुझे, melody important होती है, words, melody, यह important होती है, arrangement, उसका एक, खाली एक, वो होता है, supporter, supporter, तो करते-करते, धीरे-धीरे मुझे समझ में आया, कि यह तो बात बिल्कुल सही है, फिर जो मेरी जो थोड़ी बहुत, जो जबान साफ है, वो all because of him, जो उर्दू की knowledge है, या जो घजल की जो एक, अपने एक रवायत होती है, अपने, अपना एक temperament होता है, वो उनके साथ की शब्दों का, जो कितने मूँ खुलना, कहा होट खुलना, कहा जबान खुलना, या कौन से शब्द पे कहा पौज आना, अब कितने लोग गाते हैं, हजारों हचे हर खाहिश पे दम निकले तो के हर खाहिश पे दम निकले ये होता है तो ये सारी मैं च्छुड़ागल दे रहा हूं को तो मैंने में बहुत हो सीथी और आज भी सीख रहा हूं मैं तो स्ट्ूडेन्ट फूम्यूजिक कर मैं हमेशा में कभी बिलिब करता ही नहीं बिलकुल नहीं और मैं जहां से हो सकता है मैं सीखना सीखता रहता हूं है फिर अपना विर्जाखालीव हुआ वहां से उलदार अंकल साहब से मुलाकात होई तब ही मैं इतनी कुछ सत्रा सुरह सत्रा साल को हुआ तो यह जर्णी इतनी प्यारी रही फिर एक स्टेज ऐसा आया 2005 में कि मैंने जगजीत अंकल को फोन किया और कहा कि अंकल अब मैं नही नहीं बजाना चाहता है मुझे सिर्फ क्लासिकल पर फोकस करना है मेरे आई वांड़ी दू माय मतलब सोलो कॉंसर्ट वहीं क्लासिकल के बोला यह सब आश्वारम भोलने पड़ेंगे क्लासिकल कॉंसर्ट करेगा वाइस्टार ने मिलेगी तुमको मिलेगा गैस्ट हाउस हा को लिए मिलेगी प्लाइट ने मिलेगी बिसनेस वास सो बहुत दूर की बात है अब कुई बात नहीं नए सबस्टार करेंगा यह क्लासिकल करना है तो बला मेरे साथ बजहाना तरीको किता बजहना मैं आपके साथ तो बजा ही रहा हूँ और तो मैंने बुला कि लिए अंकल मुझे तो दो लोग आएं वो मेरे लिए हैं वो वो आपके नाम से कॉंसर्ट हर सेटरड़े हम जाते थे शिरीफोट और वो सुल्ड़ उता हमेशा हमेशा खाली श्रीफोट नहीं पूरे वर्ल्ड में कोई भी जगा हो बलकुल कुछ कुछ नाम ऐसे हैं जिनके टिकेट्स भिकती हैं यह नाम अनांस हुआ वर्ल का कोई भी क तो मैंने कहा कि ने अंकल मुझे है ना मुझे शोलो बजाना है मस बड़ा तरीको हो क्या गया तू तू तीद ये ठीक है तो तो ये दिस बट्वीं यू एंद हिम तो वो और चित्रा अंटी घर पे आए तो घर पर आने के बाद हमने एक ड्रिंग मारी फिर उसके बाद जग जीत अंकल हमको खाना खिलाने ले गए घर के बाज़ू में एक रिस्टरंट हुआ करता था टाइम एन अगें वहाँ पर फिर वो मेरी वाइफ को बले ला था इसको बोल कि अमेरिका चले उसके बाद करना जाता हूं जाता हूं मुझे ख्लासिकल जाना बस मुझे संगत नहीं करनी तो यह संगत थोड़ी आपर वही बात रिपीट जो फोन पर भी थी वह अंकल मुझे अना सेंटर में बैठना है तो वह से लगए बहुत दोर से ऐसे बदा तू यहां बैठ जा में तिरी उसमें मैं हूँ कि चलो दीपक पंडित भी ऐसाथ में ऐसा नहीं है कि मैं नहीं होंगा तो पब्लिक टिकेट नहीं लेगी सवाल ही नहीं होता वह आपका कॉंसर्ट है चाहता हूं कि दो लोग आए या 2000 लोग आए वो मेरे नाम से हैं तो चित्रा अंटी ने मेरा साइड ल और वो मैंने बंद किया करना मैं कम्प्लीट अपने आपको मैंने सब तरफ से बाइकट किया और मैं सिर्फ अपना अभी भी करता हूं और जब तक चलता रहाँ का रहता और वे काम के फोन तो आते रहते थे लेकिन नहीं करता था पांच छे साथ आठ दोजार आठ के करीब कुछ-कुछ प्रोजेक्स रिकॉर्डिंग वगरा कि जो मेरी खुद की होती थी जिसमें मैं खुद कंपोस कर रहा हूं वो मैं करता था बाकि मैंने तो जो इंडस्ट्री में जो वाइलिन बजाना भी था वो भी मैंने बहुत पहले बन कर दिया था पुछ तो मैं नहीं करता था तो वेला मतलब बैठा रहता था मैं मतलब मेरे वाइफ ने बहुत सपोर्ट किया मुझे घरवालों ने सबने मुझे सपोर्ट किया इसमें कोई शक नि खासके तो मैं मेरा भाई और मेरी वाइफ और मेरी बच्चे रियाज करता था और ऐसे करके अपना टाइम पास करता था रियाज बहुत करता था बहुत करता था फिर कुछ-कुछ क्लासिकल कॉंसेट्स की इंक्वाइरी आई दो हजार आठ के करीब आई तो वही है कि नारिल और शॉल मिलेगा आने जाने का भाड़ा मिलेगा और गेस्ट हाउस में रुकना है जो उन्होंने कहा था वही जो मैंने मंगूर है मैं लेकिन जब मैं धायतिन गंटा बजा के उठ और मैंने देखा की वह ओडियंस तो अफकॉस मेरे लिए नहीं थी वह ओडियंस तो क्योंकि वह फेस्टिवल सा तो फेस्टिवल में जितने कलाकार होता है सबके लिए उतने लोग लेकिन पर्टिक्लर्ली उस लॉट पे उतने लोग बैठना ने तो उटके चल जातें लोग थे मैं वह भूल रहा हूं जगा कहां थी MP में संवेर इन MP मैं जगा का नाम भूल रहा हूं तो मेरा सब भूल गया मैं 5-star hotel suite या business class या यह वह पैसा सब भूल गया मैं वह जो मजा था वो नशा जो था ना की बैट के धाय तीन घंटा बजाना और वो लोग आपको सु वो नशा उस नशा में मैं पूरी जिल्गी रह सकता हूं पर एक स्टेज ऐसा आया कि जब जग जीत अंकल के आईटनीज जाती थी और मैंजर के पास तो और मैंजर बोलते थे कि इसमें तो दीपक पंडित का नाम नहीं है तो एक ने बोला दो ने बोला तीन ने चौथे न नहीं जो भी सर आपका है यह वह फोन रग दिया फिर वह फोन डग दिया फिर प्र फोन के पास फोला नहीं टीक ही बात निग्स ने परनी तो आप just acqu एक न और मैंजर को कहा कि आप उसको даже कॉंडिक कर लीजी आप उसको डिरेक को डिरिक्ट फोन करता है तो आपको आपका सीना चोड़ा हो जाता है वो मेरी बद्तमीजी थी एक्चुली और वो मैं कन्फेस कर रहा हूं आपके चैनल के माधियम से तो उन्होंने फोन किया बोला ऐसासे जजी जी का कॉंसर्ट रखा है हमने और हम चाहते हैं कि आप उनके स साथ बजाएं तो मैंने बोला तो वो फोन करेंगे ने हमारी बात हुई तो उन्होंने बोला कि आपने अभी कुछ अर्शे से नहीं बजा रहे आप उनके साथ मैंने मेरे सोलो कॉंसर्ट के लिए या मेरे क्लासिकल के लिए मैं फोक्स हूं और उसपे ध्यान दे रहा हूं नहीं तो बोला कि आप यह कॉंसर्ट का लीजी ना अब क्या होता है ना कि सर मैं भी इंसान हूं गलती इंसान से होती है और मैंने बोला ठीक है आप पेमेंट पगरा क्या करेंगे तो बोला आप क्लता यह मैंने कुछ एक्स वाइजए अमांट बोला and they agreed and then I said कि I need one business class ticket or I need one separate room smoking room would have fine okay sir alaki map इस बात की बाद एक और बात बता हूंगा अला कि अपना guy airport पहुंचे अब मैं concert किसका बजा किन का बजाने जा रहा हूं जग जी दंगल का लेकिन मुझे और मुझे और मुझे बुक किया तो ऐसा एक-दो चीज होई थी तो when I was sitting next to him flight के अंदर मज़े तो ले रहे हम लोग मस्ती करे सब कुछ लेकिन मुझे बड़ा ओड लग रहा था और मेरी आउकात नहीं है इनके पास बैठनी के मेरी आउकात नहीं है इस तरह से बैठनी के आउकात नहीं है मैं जाके पीछे मेरी टीम के साथ बैठे जावेद धुलत बजाते थे बहुत बुनी खांदान से थे अभी नहीं रहे वो बहुत यंग था वो लड़का हुलाम हुलाम मुहमेद साब के ग्रेंट संब पाकीजा फिल्म में जिनका में जी था जी जी वो थे अभी नहीं जी थे काफी सारे हमारी टीम के थे प्रोगाम हो गया सर वो लेकिन दिल में मेरे बड़ा मलाल रहा कि मैंने यह क्यों किया मुझे यह नहीं करना चाहिए जैस नहीं मेरे को आना होगा तो जैग जी जी को अंकल को मैं खुद बात कर लूगा वैसे आऊँगा ऐसे डारेक मेरे को अप्रोच मत करिया तो वो चैप्र क्लोज हुआ फिर अपना उनका जो अधिकार और एक जो दादागिरी दोनों चीज बोल सकते हैं बोले कि अमेरिका क्ले को बढ़ते रहते हैं यहाँ पे ताय होते हैं कि अपना भारा सैच होंगे वह झागे ख Mitte करते हैं कि लेक बैपने तक का मौका निविलता हो उसके बाद सबसे कि हौटा था कि वो किसी के होटेल में ख़ाना खाने जाओ और और वह खाना खाने में फिर रूला भी पी हो फिर उसके बाद के निए एक आदमी ऐसा होता था उनका जो हमेशा होता था जो आज भी होता है वो कि वो रस्ता भूलता था फिर एक एग्जिट मिस कर लिया तो आपका देड़ गंटा वैसे घरा हो गया यह यह हमेशा होता है तो यह सारी चीजें फिर मेरे को कपड़े प्रेस करने नहीं आते अभी जितने कॉंसेट का कमीटमेंट है उतने ही करो उसके ओपर करोगे तो मैं इंडिया जाओंगा और कसीनो मैंना कसीनो चलीगे कसीनो का हम दोनों का कॉमन एक फेक्टर आया लाइफ में तो खुद मेरे कपड़े प्रेस करते थे और सच बता रहा हुँ मेरे कपड़े अभी न सारों बार और उसके बाद अपना वो चीजे बंद की लेट नाइट पार्टी जिस दिन खाली दिन है उस दिन रात को बैठ गए ठीक है बट वह वापस सुभी छे बजे लॉबी में मिलो फिर वहां पर ताइम डिफेरेंस फिर सीधा साउंड चेक फिर कॉंसर्ट फिर अग तो यह सब हो आए सब दोर देखा हैं ने फिर उसके बाद मैंने बला अब भी नहीं आप में चाहिए बांगलादेश मेरको आप ले जाओ एक महीने पर चले अमेरिका नहीं आपके साथ अमेरिका नहीं वो बढ़ता रहता है मैं वापस आयों कई बार टूट छोड़के वा मेहदी एसनस आपका चोड़ा तो और चुकि आप इतनी महांदारी से अपनी गल्तियों पर भी बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हाँ यह मेरी अखर्द वो था या यह मेरी आउकात नहीं थी आप इस तरह की शब्द इस्तेमाल कर रहें तो यह मेरी हिम्मत हो रही यह है हर एक फ्रेज होता है लाइफ का जी अभी आई वस किड़ टाइम तो जगजीत अंकल के पास संजी कोली जी का फोन आए था मदन मोहन जी के साफ़जादे को बुले कि लता जी का कॉंसर्ट है देली में मैं उस समय मिर्षाल से कुछ 21 साल का हूंगा तुम लेल लटा जी का देली में तालव प्रेटोरा स्थेडियम में और वो उसस्कॉंसर्ट में सिर्फ तीनी लोग तassing वाईलन में और सुम्हसमित द्री मेतल्वा प्रणक सोछ्ए अर बजा और अनिल दोलेशी मनद सब कीनियों तीन जिल्स्टीटे है वो ऐ का सारा end तक उन्हों नहीं किया है वो करते थे वो he was on vibrophone तो जी और उस समय if I am not wrong I am sure उस समय लदा जी को handle करते थे कुट्टी साहब जो बाद में गुल्दा साहब को manage करते थे तो मैंने जग जीत अंकल को बोला ठीक है मैं चला तो डेली में था तो बोला तू चला जा ठीक है हो गई बात हो गई रेसल भी हो गई लटा जी तो नहीं थी रेसल में अनिल मोहली जी थे अब तो इस दुनिया में वो भी नहीं रहे इश्वर उनकी आत्मा को शान्ती दे बहुत बड़े कलाकर थे बहुती विद्वान अरेंजर मुजिशन थे तो रेसल हो गई तो सारा कुछ लिखावा था और उसमें रिदम अगरा नहीं थी बस वाइलिन था एकॉडियन और वाइब्रो फोन तो हम पहुंचे डैली पहुंचे तो डैली पहुंचने के बाद अब मेरा क्या था कि जग जी तंके के साथ ट्रावल इतना किया ना तो व वो सारी चीजें जो थी ना उस मुताबिक नहीं होती तो बड़ा जीब लगता था तो चलो वो मैनेज कर ले माने ठीके इस मैटर अफ वन डे क्या फरपड़ता है और इतनी हमारी सरसुपी माय तो उनके साथ बजाने का अवसर मिला है यह माइं बेक अप करके मैं गया पिर जब हम स्टेडियम पहुंच रहे थे तो उससे पहले शो के कॉंसर्ट से पहले तो चालीस हजार लोग थे करीबन कुछ मुझे अनिल मोहिली जी ने मैं उनके साथ रूम शेयर कर रहा था मुझे उन्होंने कपड़े दिये कपड़े बोले यह यूनिफाम है यह आपको पहनना पड़ेगा वाइट कुड़ता पड़ेगा तो आप मेर से ना मतलब प्यार से कुछ भी करा लो मैं जान दे दूंगा लेकिन निक होता ने कि यह कंपल सरी है यह करना पड़ेगा तो उसके अगेंस जाता हूं मैं फिर यह मेरा नेचर है यह बत्तमीजी भी कह सकते इसको और जो भी समझें लेकिन यह मेरा नेचर है तो उनिवर्म तो मैं पहनता था इसकोल छोटए मेर को टाइम होगया मैंने इं को बस्ति में आ यह तो पहनना पड़ेगा तो मैं नहीं मैं उनिवर्म तो हूं तो नहीं पहनुगा और उस समें वो दो ही फ्लाइट होती थी वाम्बवे देली की सभी शीक शाम की वोह याताी थ वापस तो मैं शाम की फ्लाइट से वापस आ गया बॉंबे मैंने नहीं किया कॉंसर और उसका जो उस समय जो भी खर्चा था वो मैंने पे किया कि यह मेरी लाइफ की सबसे बड़ी भूलती है कि मैंने ठीक है जो भी मेरे प्रिंसिपल्स है या मेरे उसूल है लेकिन आप एक सटन एज के बाद आपको पता चलता है कि आपने लाइफ में क्या मिस्टेक्स की लटा जी का लटा जी का कोई रिप्लेस्मेंट नहीं मां करते हैं और उन्होंने तो मेरा अल्बम लॉंच किया है कुछ चार-एठ साल पहले वो मेरे भाई हैं मैयूरिश भाई बड़े ही बुनी इंसान है तो उनके जरीये से वो चीज हुई और एक बार जब मैंने सोनु निगम जी का जो एक आल्बम किया था क्लासिकली माई तो उनका खुद का फोन आये मुझे कि तुमको गाना ची तुम गाते बहुत अच्छा हो मैं तुम्हारे एंडी टीवी पर देख रही हूं और बहुत अच्छा गा रहे हो तुम्हें ने महीरिश को भी फोन किया था महीरिश जी को भी मुझे भी खेर वह बात में आऊ उस कि हम तो बच्पन से मुरीद हैं उनके और जिन्दी भर रहेंगे बट कभी-कभी क्या होता है कि मेरा जितनी मेरी हैसियत है जितना मेरी मेरी आवकात है जितना मैंने म्यूजिक सीखा है तो उसमें जो मुझे आता है वो मैं हंड्रेड नी थाउजन परसेंट करने की करता हूं मेरा बैस्ट वेक प्रोजेक्ट कर रहे थे लंडन की कोई कंप्टी में नाम गोल गया मैं अरेंज कर रहा था और मेहदी असन साब गाह रहे थे यह अरी अरेंड साब के स्टूडियो में रिकॉर्डिंग चल रही थी बीट स्टूडियो ताड़ दे हो साउथ तो मैं ने बोला की खांसा ऑच्छत थोड़ा बोलता था तबी संप्ट बोलता था कभी अंकल बोलता था खुछ शमझ भी नियादा था था क्या आँ थोड़ा वो लाइन करेक्शन कर देंगे, तो बड़ा अच्हा हो जाएगा थोड़ी सी घडबर लोगा तो क्या होता था वो रेडी थे करने के लिए क्योंकि मैं अरेंज कर रहा हूं और खैर वो मेरी तो कोई विसाद या कोई अवकात ही नहीं कि मैं उनको बोलू कि वापस रड़ कर दीजी लेकिन मैं उस अल्बम को अरेंज कर रहा था तो उन्होंने पूचा ठीक हो गया थोड़ा उस समय अंटारेस होता नहीं था मैलरडाइन वगरा यह सब होता नहीं था तो उनके साथ कुछ और लोग थे उनके शागित नहीं लेकिन वो बोलते ना कि चले चपाडे चाय से गरम केटली होती है अरे खांसाब ने एक बार दब कर दिया वो थोड़ी दब थीक है कोई बात नहीं तो वो लोग चले गए स्टुडियो से तो मैं अपना मेरा दूसरा प्रोजेक्ट मैंने जो शुरू किया था वो उस पर काम करना शुरू कर दिया मैंने रात करीबन दस साड़ी दस बज़ रहे थे हुजे बराबर यादे कि मैं जैंती गोशर जी मेरा सबाग है कि भुपी अंकल भुपी जी ने भुपेंदर सिंग जी ने बेज रिटार बजाया था मेरे प्यार के लिए जी तो मैं वो काम पर लग गया और लंडन की जो प्रोडूसर थी वो श्रीवास डिगल लिके आए थी तो वो खोल ली थी मैंने तो वो भी चल दा म अधे गंटे गोगे थे मेरे को मेरा दूसरा काम शुरू करते वे तो खांसाब आए और उनके साथ उनकी पूरी गैंग भी आई थी मैं फिर से पूरा गाना डब करूंगा कुछ मैंने बड़ा हाठ जोड के उनको बोला मैंने ख़ंसा ब्ली ऐसा है मैं इस जोन से निकल गया हूं अभी में दूसरी जोन में आ गया हूं अभी मेरा एक मेरा सट्ट-फ माइंड अलग हो गया तो आप पर्सों पर्सों कर लीजिए कुछ कल्बे में बुजी हों तो पर् जार से बोला तो आपने तो कुछ बोला ही नहीं मुझे आपके साथ जितने लोग आएं वो बढ़ने की खांजा वह एक बार डब करते तो अभी तो नहीं हो पाएगा और मेरे ग्लास लास रखा होता वह देख रहे थे सर मैंने वह उनका नामंजूर किया यह जो था उन्होंने मुझे बोला था कि डब कर ले तो मैं अभी में दूसरा काम शुरू कर रहा हूं और अभी नहीं जा पाँ मैं क्योंकि वह मिजाद अलग है यह मूड अलग है वह मैं मिक्समाश नहीं करना जाता तो ही वस वेरी एंग करती थी Western Music I think उनके जो ओनर थे उनके उनर का नाम था ज्यान बाचानी जी उन्होंने ओ थे या कोई और थे मुझे ठीक से याद नहीं आ रहा है उन्होंने कॉंसर्ट रखा था मैधी साब का जुहू होटल पर और मुझे कहा गया था कि तुमको वाइलिन बजाना है काम खांसाब के साथ बजाओं मैं I was very excited तो वहां पर जब मैं पहुंचा तो खांसाब खांसाब फूरी दुनिया उनको घेरी भी सा मैं पहुंच हुए मैंने उन्होंने देखा ही नहीं ठीक है उनको हजारों लोग घे रहे तो मैंने चलो कोई नहीं तो फिर जो और मिला बहुत अच्छा बजाता है दीपक नाम इसका और यह आज वाइन बजा रहा है अच्छा ठीक है तो चलो I was okay और यह जगजीत भाई के सब्जाते हैं जिन्ने इंस इंत्रोड़ें कर आए हैं मेरा अच्छी तो मेरी आदत थी कि मैं सिंगर जग्जीत अंकल के साथ जैसे मैं बैठता था वह सेंटर में तो मैं उनके लेट में तो वैसे मैंने प्राइबिश्मेंट कर लिया वाइलन खोल के तो वाइलन खोल रही मैंने तो sound on balance हो रहा था आप पीछे बैठिए तो मैंने बैठिए कहां बोला मेरे पीछे बैठिए तो मैंने आपके पीछे इतना बड़ा कि मैं आपके साथ संगत नहीं करताया उस्के लिए ना मुझे करना है और मैंने वाइलन टै किया और मैं जाने लगा तो उनके लड़के में नाम भूल गया कामरान या क्या वो आये पिता जी का वो मतलब नहीं था मैं चार बार सुना उन्हें लोगा पीछे बैठिया हमारे पीछे बैठते आगे नहीं बैठते कोई तो वो तरीका मुझे ठीक ने लेगा तो मैं आटके चला गया मैंने नहीं बजया उसक कि पीछे क्या इनके अगर चरन का धूल भी प्यों पानी डाल के चरन की जो बोनाची ना धूल भी उठाने तो हम नसीब आलें लेकिन वह एक ताइम था कि मैं भी बच्चा था और छोटी चीज पर इरिटेड हो जाता था और यह सब चीजों का आदीद नहीं था मैं ना आ कादर्श मानते हैं तो यह दो जगा मिस्टिक बड़ी होई और अनुप जी के साथ तो मेरा करियर शुरू हुआ है यह चीज आई तिंग अनुप जी को भी नहीं पता हम लोग लंडन में थे और मैं सर मेरी कादत मेरा प्रॉब्लम क्या है कि मैं दिन को दिन ही कहता हूं और तब अनुप जी को हेंड़ करते थे उर्द के मेनेजर थे और हमारे बड़े प्यारे भाई सब्याइख मती हैं उंका नाम है कुपकु सिंग तो एक concert में मुझे याद नहीं कहा था वो एक concert में चमनलाल चमनजी वो और्मेजर थे जिन्होंने गाना लिखाए सोन दा महीना वो उन्होंने लिखाए वो एक concert के जो और्मेजर थे वो उन्होंने एक concert औरनाइस किया था अनुप जी का अनुप जी कुछ लेट हो गए थे वहां concert में पहुंचने से और हम लोग स्टेज पर ही थे अब अनुप जी निये तो हम लोग स्टेज चों बैठके कोई मत्तब नहीं न हमारा स्टेज चों बैठना कोई मत्तब नहीं तो हम लोग स्टेज से अपना इंस्रुमेंट्स उगरा ट्यून करके बैलन्स करके नीचे आ गए तो वो माइक पर कह रहे हैं कौन चमलाल चमल जी कि यह इंडिया नहीं है यहां टाइम की कदर करना चाहिए यहां पर यह होता यह डिसिप्लीन होता यह लंडन है यह है यह वो है आप लोग आते गए हो लेकिन आपको यहां के वह मैनर्स और यह नहीं पता कि आपको टाइम की कदर नहीं है यह नहीं है अब आप जो है वो किस तो मुझे वह चीज बड़ी अखर गई मैं उनके पास गया तब तक अनुप जी आ गए अनुप जी आते के साथ ही वह वेलकम वेलकम टू अनुप जो लोटा जी यह वह सब पुछा तो वह शो मैंने बजाया क्योंकि वह कमिट्मेंट सा मेरा शो के बाद मैंने उनको कहा चमन कि मैंने आप भी तो हिंदूस्तानी हो ओ आप इंडियन नहीं हो आप इंडियन हो ना भी पंजाबी हो ना इंडियन हो ना आपको यह कहते हुए ठीक लगा in front of everyone कि यह इंडिया से तो आगे लेकिन इनको यहां के काई काईदे कानून और टाइम की वैल्यू नहीं यह नहीं कंशेट थे मैंने कुकू को कुकू जी को बोला कि भाईया अभी मैं आगे कंटीनुनियन ही कर पाँ आज रात को इंडिया वापस जाओ उन्होंने समझाय मुझे अनुप जी को आज ता की बात नहीं पता है तुरस्ट मी कुकु जी को पता है, टिकेट पास्पोर्ट हमेशा मेरे पास रखता था, हमेशा, आज भी रखता हम, कब मेरा मूर चेंज वह रहा है, मेरे को ही पता है, तो मैं हमारे कमन फ्रेंड तो बड़े हैं, लेकिन दोस्तों की दर रहते हैं, दीपक खांची जी, उनकी उनकी मिस्स वह ब्रिटिश हिर्वेज में थी, उस समय, तो उनको मैं मामा बोलता था प्यार से, मामा मेरे को जाना है, मेरा टिकेट कंफॉम करा दो, बुरा ठीक है, उनने अपनी वारे को बोली करा है, मैं टेक्सी पकड़ी, खपड़ी भी नी चींज की, टेक्सी पकड़ मैं इनको क्यों इनको से क्यों अपकी चीज करो, लेकिन ठीक है, मैं अपनी देगा ठीक था उस समय, ऐसा लगता मुझे, लेकिन यह तीनो चारो जो आपने वजहें बताई इनके से कोई वजह ऐसी अतार्किक नहीं यह लोजिकल नहीं है, क्योंकि अगर आप बेशक किसी के के साथ संगत कर रहे हैं लेकिन आपके और आप एक घरादेदार कलाक उससे आते हैं तो इसमें कोई बात अतारगी नहीं लगती इसलिए अगर आपने कोई मन पे आज बोज हो तो आपको बोज उतार सकते हैं अगर जितने लोग इस इंटर्वी को सुनेंगे मुझे नहीं टाकार होता तो, मैं तो बचाँ, जज़ करें या नहीं करें मैरे तो जो दिल में है मैं आज सारी चीजें उबल रहा हूं, सब शेयर कर रहा हूं जिसको जो सोचना है तो प्ल मैं सबके बहुत हिजचत करता हूं सबको मैं पैरो को हाथ लगाता हूं और मैं मैं खud बहुत लगी हमें जरूर बताएं इस वीडियो के कॉमेंट बॉक्स में जाएं और अपनी राये रखें इसके लावा रागगिरी को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो लेकर आएंगे आपके पास जानकारी यानि नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा आप वक्त हो तो तुरन देखें नहीं तो बाद में भी इस वीडियो को देख सकते हैं हम आपको बता दें कि रागगिरी भारतिय शास्त्रिय संगीत के बारे में जागरुकता पहलाने का एक मंच है जो एक रेजिस्टर्ड ट्रस्ट ह और 2014 से हम छोटे बच्चों के लिए खासतोर पर ये मुहीम चला रहे हैं जिसका टाइटिल है सुनेंगे तभी तो सीखेंगे